2600 रुपए पर जा सकता यह शेयर, कर्ज कम कर रही कंपनी। रेमंड के शेयर आज मंगलवार को फोकस में हैं। कंपनी के शेयर आज सुबह 9 परसेंट तक चढ़कर दो हज़ार एक सौ तिरपन दशमलव चार पाँच रुपये पर पहुंच गए थे। कंपनी के शेयरों में यह तेजी एक पॉजिटिव खबर के बाद आई है। रेमंड के शेयर पर विदेशी ब्रोकरेज बुलिश हैं और इसे खरीदने की सिफारिश की गई है। जेफरीज ने 2600 रुपए के टारगेट प्राइस के साथ स्टॉक पर बाय रेटिंग दी है। ब्रोकरेज ने क्या कहा? जेफरीज ने 2600 रुपए के टारगेट प्राइस के साथ स्टॉक पर बाय रेटिंग दी है। विदेशी ब्रोकरेज फर्म ने कहा कि रेमंड ने कर्ज पर निवेशकों की चिंताओं को दूर कर दिया है। रेमंड के पास पहले से ही शुद्ध नकदी है और वह अपने लाइफस्टाइल और रियल एस्टेट कारोबार को अलग से लिस्ट करने के लिए तैयारी में है। वहीं motilal oswal ने इस शेयर को 2600 रुपए के टारगेट प्राइस के साथ खरीदने की सलाह दी है। घरेलू ब्रोकरेज फर्म ने कहा कि प्रमोटर द्वारा डीमर्जर और पूंजी निवेश कंपनी के लिए खास पॉजिटिव साइन है। इसके अलावा रेमंड का रियल एस्टेट व्यवसाय भी विकास का प्रेरक है। motilal oswal को उम्मीद है कि वित्त वर्ष 2023 से 27 के दौरान राजस्व 11 परसेंट सीएजीआर से बढ़ेगा और ईबीआईटीडीए 12 परसेंट सीएजीआर से बढ़ेगा।